नमस्कार दोस्तों, CRICKET MAZE के एक और नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है। गाइस, आईपीएल 2022 के शुरू होने से पहले कुछ बहुत ही बड़े और इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन निकल कर आए हैं, जिनके बारे में आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। तो आपसे मेरी गुजारिश रहेगी कि आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। तो गाइस, आईपीएल 2022 से पहले CSK को बहुत ही बड़ा झटका लगा है। एक्चुअली दीपक चहर आईपीएल 2022 से बाहर हो चुके हैं और CSK उनकी जगह को फुलफिल करने के लिए किसी फॉरेन प्लेयर को ले नहीं पाएगा, क्योंकि उनका फॉरेन प्लेयर का स्लॉट कंप्लीट हो चुका है। ये इन्फॉर्मेशन निकल कर आ रहा है कि CSK दीपक चहर की जगह धवल कुलकर्णी को टीम में शामिल करेंगे। गाइस, दूसरा अपडेट जो है वो राजस्थान रॉयल्स की तरफ से निकल कर आ रहा है। दरअसल राजस्थान रॉयल्स की टीम ने जयपुर पर अपना प्रैक्टिस कैंपेन शुरू कर दिया है और सभी खिलाड़ी जयपुर पहुंच गए हैं और टीम से जुड़ गए हैं। आज का जो तीसरा अपडेट है वो Gujarat Titans की तरफ से निकल कर आ रहा है। तो गाइस, जैसा कि आप सभी ये जानते हैं कि जेसन रॉय ने अपना नाम आईपीएल 2022 से वापस ले लिया है, तो गुजरात की टीम जेसन रॉय का रिप्लेसमेंट की ढूंढ रही है और फैंस ने गुजरात की टीम से डिमांड किया है कि वो रैना को टीम में रिप्लेस के तौर पर शामिल करे, लेकिन गुजरात की टीम इस पर दिलचस्पी नहीं दिखा रही है और उन्होंने कहा है कि वो मार्च के दूसरे वीक में रॉय का रिप्लेसमेंट अनाउंस कर देगी। तो गाइस, आज का चौथा इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है वो है क्राउड को लेकर के। तो गाइस, बीसीसीआई ने ये कंफर्म कर दिया है कि आईपीएल के पहले फेज यानी कि 26 मार्च से लेकर के 15 अप्रैल तक 25% क्राउड अलाउ किया जाएगा और फिर कोविड के सिचुएशन को ध्यान में रखते हुए आगे का फैसला लिया जाएगा। तो गाइस, आज का आखिरी और इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन जो है वो है होम और अवे जर्सी को लेकर के। तो गाइस, बीसीसीआई ने सभी टीम्स को ये परमिशन दे दिया है कि अगर वो चाहे तो वो आईपीएल 2022 में दो जर्सीज का यूज कर सकती है, जैसे कि RCB की टीम हमेशा से करती आ रही है, जिसमें राजस्थान रॉयल्स, केकेआर और गुजरात की टीम ने इंटरेस्ट दिखाया है।